नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम CPCT EXAM JANUARY 2023 के लिए Computer से संबंधित कुछ इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह हमारा CPCT EXAM JANUARY 2023 के लिए पार्ट नंबर 31 है। इस वीडियो में हम CPCT exam के लिए और सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए Computer से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह सभी वही क्वेश्चन हैं जो पहले भी CPCT exam में या किसी ना किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जो Computer से जुड़ी विशेष प्रकार की डिवाइस को ऑपरेट और कंट्रोल करता है उसे ब्लैंक कहा जाता है। सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जो Computer से जुड़ी विशेष प्रकार की डिवाइस को ऑपरेट और कंट्रोल करता है उसे ब्लैंक कहा जाता है। यहां पर हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, Computer सिस्टम से जुड़ी हुई जो स्पेशल डिवाइस होती हैं उनको ऑपरेट करने वाला और उनको कंट्रोल करने वाला क्या होता है। जब आप अपने Computer सिस्टम से किसी स्पेशल हार्डवेयर डिवाइस को कनेक्ट करते हैं, for example printer, scanner, modem, जो कि स्पेशल टाइप के हार्डवेयर होते हैं, स्पेशल टाइप की डिवाइस होती हैं, जब हम उनको Computer से कनेक्ट करते हैं तो हमें इन डिवाइस का एक सॉफ्टवेयर भी अपने Computer में इंस्टॉल करना होता है, तभी हम इन डिवाइस को अपने Computer में यूज कर सकते हैं। तो जो स्पेशल टाइप की डिवाइस होती हैं उनका जो सॉफ्टवेयर होता है उसे कहा जाता है डिवाइस ड्राइवर। डिवाइस ड्राइवर किसी डिवाइस से संबंधित जो उसका सॉफ्टवेयर होता है उसे कहा जाता है डिवाइस ड्राइवर। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, एक ऐसा प्रोग्राम जो Computer से जुड़ी हुई किसी विशेष प्रकार की डिवाइस को ऑपरेट और कंट्रोल करता है उसे कहा जाता है डिवाइस ड्राइवर। जैसे कि प्रिंटर है, स्कैनर है, मॉडेम है, जब हम इनको Computer से कनेक्ट करेंगे तो पहले हमें इनका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना होता है, ड्राइवर इंस्टॉल करना होता है, उसके बाद ही हम इन डिवाइसेस को अपने Computer पर यूज कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B, device driver. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस डिवाइस के द्वारा Computer नेटवर्क में डेटा पैकेट्स को फॉरवर्ड किया जाता है? निम्नलिखित में से किस डिवाइस के द्वारा Computer नेटवर्क में डेटा पैकेट्स को फॉरवर्ड किया जाता है? यह क्वेश्चन कंप्यूटर नेटवर्क से पूछा गया है। कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है? कंप्यूटर नेटवर्क मल्टीपल कंप्यूटर्स और मल्टीपल डिवाइसेस का कलेक्शन होता है। कई कंप्यूटर को कई डिवाइसेस को मिलाकर एक कंप्यूटर नेटवर्क बनाया जाता है। कंप्यूटर नेटवर्क इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेस को शेयर करने के लिए बनाया जाता है। यदि हमें इंफॉर्मेशन शेयर करनी है, रिसोर्सेस को शेयर करना है, तो हम कंप्यूटर नेटवर्क को क्रिएट करते हैं। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, कंप्यूटर नेटवर्क में डेटा पैकेट्स को किस डिवाइस के द्वारा फॉरवर्ड किया जाता है? तो एक नेटवर्क में जो राउटर होता है, राउटर, राउटर का मतलब है रूट डिसाइड करने वाला, रूट, रूट मतलब रास्ते। नेटवर्क में हमारे डेटा को सोर्स से डेस्टिनेशन तक ट्रांसफर करना होता है, मतलब सेंडर का डेटा कहां तक पहुंचाना होता है, रिसीवर तक। तो सोर्स के डेटा को रिसीवर तक भेजने के लिए एक फिक्स रूट की, एक फिक्स रास्ते की आवश्यकता होती है, जो कि हमें राउटर प्रदान करता है। राउटर का काम क्या होता है? किसी डेटा को ट्रांसफर करने के लिए रूट डिसाइड करना, ऐसा रूट डिसाइड करना जो कि शॉर्ट हो, जहां पर ट्रैफिक कम हो और डेटा हमारा सक्सेसफुली डिलीवर हो जाए। तो राउटर हमारे डेटा को ट्रांसफर करने के लिए एक तो रूट डिसाइड करता है और जो भी डेटा के पैकेट आते हैं उन डेटा के पैकेट को चेक करता है और उसको करेक्ट रूट पर फॉरवर्ड कर देता है। मतलब जब हम नेटवर्क में कोई डेटा ट्रांसफर करते हैं तो पहले डेटा को स्मॉल पार्ट में डिवाइड किया जाता है। यह स्मॉल पार्ट कहलाते हैं डेटा के पैकेट्स। एक एक पैकेट को राउटर के द्वारा सोर्स से डेस्टिनेशन तक फॉरवर्ड किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, router computer network में डेटा पैकेट्स को फॉरवर्ड करता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में डॉट एक्सपीएस फाइल एक्सटेंशन का फुल फॉर्म क्या होता है? एमएस वर्ड में डॉट एक्सपीएस फाइल एक्सटेंशन का फुल फॉर्म क्या होता है? यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। एमएस वर्ड से, एमएस वर्ड जो कि एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, जो कि हमें टाइपिंग और फॉर्मेटिंग करने की सुविधा प्रदान करता है। जब हम एमएस वर्ड में कोई फाइल बनाते हैं, कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, तो उसको सेव करते समय automatic dot D O C X extension add हो जाता है। एमएस वर्ड का एक्सटेंशन क्या होता है? Dot D O C X. MS Word में automatic dot D O C X extension add हो जाता है, लेकिन फाइल को सेव करते समय हम यह एक्सटेंशन चेंज कर सकते हैं और एक और एक्सटेंशन यहां पर दिया गया है, इसको यूज कर सकते हैं। कौन सा? डॉट एक्सपीएस। जब आप फाइल को सेव करते हैं तो वहां पर मल्टीपल टाइप के एक्सटेंशन की लिस्ट होती है, उसमें से ही एक एक्सटेंशन होता है डॉट एक्सपीएस, जिसका हमें फुल फॉर्म बताना है। एक्सपीएस का फुल फॉर्म होता है एक्सएमएल पेपर स्पेसिफिकेशन। एक्सपीएस का फुल फॉर्म होता है एक्सएमएल पेपर स्पेसिफिकेशन। और यहां पर आपको एक्सएमएल का फुल फॉर्म भी याद करना है। एक्सएमएल का फुल फॉर्म होता है extensible markup language, extensible markup language. और एक्सपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? XML paper specification. तो यहां पर हमने दो फुल फॉर्म समझे, एक एक्सपीएस का एक्सएमएल पेपर स्पेसिफिकेशन, एक एक्सएमएल का जो कि होता है एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। एक्सपीएस का फुल फॉर्म होता है एक्सएमएल पेपर स्पेसिफिकेशन। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस एक्सेल में एक सेल फॉर्मेट को दूसरे सेल में कॉपी करने के लिए ब्लैंक ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। एमएस एक्सेल में एक सेल फॉर्मेट को दूसरे सेल में कॉपी करने के लिए ब्लैंक ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। यह क्वेश्चन एमएस एक्सेल से पूछा गया है। यदि हमने एमएस एक्सेल के एक सेल में कोई फॉर्मेटिंग यूज करी है, उस फॉर्मेटिंग को यदि हमें किसी दूसरे सेल पर कॉपी करना है तो हम कौन सा ऑप्शन यूज करेंगे? यह काम करने के लिए एमएस वर्ड में, एमएस एक्सेल में, एमएस पावर पॉइंट में एक ऑप्शन होता है format painter. Format painter, format painter क्या करता है? एक लोकेशन से फॉर्मेटिंग को कॉपी करता है और दूसरी लोकेशन पर फॉर्मेटिंग को पेस्ट कर देता है। तो वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट में फॉर्मेटिंग को कॉपी पेस्ट करने के लिए फॉर्मेट पेंटर नाम का ऑप्शन यूज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B. MS Excel में एक सेल फॉर्मेट को, एक सेल फॉर्मेट मतलब एक सेल की फॉर्मेटिंग को दूसरे सेल में कॉपी करने के लिए फॉर्मेट पेंटर का उपयोग किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। इसको हम एक्सेल पर प्रैक्टिकली भी समझ सकते हैं। चलते हैं एमएस एक्सेल पर। यह एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर है। फॉर एग्जाम्पल हमने एक सेल में कोई डेटा टाइप किया और अगले सेल में भी कुछ डेटा टाइप किया। अब हम पहले सेल में कुछ फॉर्मेटिंग अप्लाई कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने इस सेल का कलर चेंज किया, इस सेल की फॉन्ट साइज चेंज करी और इसको बोल्ड भी कर दिया। हमने एक सेल पर कुछ फॉर्मेटिंग अप्लाई करी है, कुछ फॉर्मेट अप्लाई किए हैं। अब यही हमें इस सेल पर भी अप्लाई करने हैं। तो हम उस सेल को सिलेक्ट करेंगे जिस पर फॉर्मेटिंग हो चुकी है। इस सेल को हमने सेलेक्ट किया, इसके बाद हम फॉर्मेट पेंटर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Format painter option, format painter option क्या करेगा, इस सेल से फॉर्मेटिंग को कॉपी कर लेगा और आपको जहां पर फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी है उस सेल पर जाकर आप क्लिक कर दें। आप देख सकते हैं एक सेल से फॉर्मेटिंग को कॉपी किया गया और दूसरे सेल पर जाकर पेस्ट कर दिया। तो यदि हमें एक सेल की फॉर्मेटिंग को दूसरे सेल पर कॉपी करना है तो हम किस ऑप्शन का यूज करेंगे, फॉर्मेट पेंटर का। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक एमएस एक्सेल का फंक्शन नहीं है? निम्नलिखित में से कौन एक एमएस एक्सेल का फंक्शन नहीं है? हमें यहां पर कुछ फंक्शन दिए गए हैं एक्सेल के और हमें बताना है कि इनमें से कौन एक्सेल का फंक्शन नहीं है। एमएस एक्सेल में यदि हमें कोई कैलकुलेशन करना होता है, कंडीशन चेक करनी होती है, तो हम फंक्शंस का यूज करते हैं। हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन एक एमएस एक्सेल का फंक्शन नहीं है। तो मैक्स तो एमएस एक्सेल में फंक्शन होता है मैक्स, जो कि मैक्सिमम वैल्यू को सर्च करता है, मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करता है। सम भी एक्सेल का फंक्शन है सम, जो दिए गए नंबर का सम करता है, जोड़ता है। मिन भी एक फंक्शन है मिन, मिन का मतलब होता है मिनिमम, जो कि मिनिमम वैल्यू को फाइंड करता है। लेकिन एमएस एक्सेल में एबीजी नाम का कोई फंक्शन नहीं होता है। एबीजी एवरेज कैलकुलेट करने के लिए हमें एवरेज नाम का ही फंक्शन यूज करना होता है। एवरेज फंक्शन की कंप्लीट स्पेलिंग टाइप करनी होती है, लेकिन एवरेज को शॉर्ट में एबीजी नहीं लिख सकते हैं। तो एमएस एक्सेल में एबीजी नाम का फंक्शन नहीं होता है, एवरेज नाम का फंक्शन होता है। हमें एवरेज फंक्शन की कंप्लीट स्पेलिंग टाइप करनी होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। एक्सेल में एबीजी नाम का फंक्शन नहीं होता है, एक्सेल में एवरेज नाम का फंक्शन होता है। इसको हम एक्सेल पर प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। चलते हैं एक्सेल पर। यदि हमें एक्सेल में एवरेज कैलकुलेट करना है तो हमें इक्वल के साथ एवरेज फंक्शन की कंप्लीट स्पेलिंग टाइप करनी होती है। एबीजी नाम का कोई फंक्शन नहीं होता है। और आपको जो भी नंबर का एवरेज कैलकुलेट करना है आप वह नंबर यहां पर टाइप करें, ब्रैकेट को क्लोज करें और एंटर की को प्रेस करें। तो इस प्रकार से एवरेज कैलकुलेट हो जाता है। हमने यहां पर तीन नंबर दिए थे, 10, 20, 30। पहले तीनों को जोड़ा जाएगा तो हो जाएगा 60, फिर 60 में 3 से भाग दिया जाएगा तो आंसर आ जाएगा 20। आप देख सकते हैं एक्सेल में एवरेज कैलकुलेट करने के लिए एवरेज नाम का फंक्शन होता है, एबीजी नाम का फंक्शन नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Computer के संबंध में साटा का फुल फॉर्म क्या होता है? Computer के संबंध में साटा का फुल फॉर्म क्या होता है? यहां पर हमें साटा का फुल फॉर्म बताना है। आपको एक साथ दो फुल फॉर्म याद करने हैं, एक साटा का फुल फॉर्म और एक पाटा का फुल फॉर्म। यह दोनों Computer में दो पोर्ट या दो केबल होती हैं जिनका उपयोग हार्ड डिस्क को मदरबोर्ड से कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। जो Computer सिस्टम में इंटरनल हार्ड डिस्क लगी होती है, हार्ड डिस्क को मदरबोर्ड से कनेक्ट करने के लिए साटा और पाटा दो पोर्ट या केबल यूज होती हैं। साटा का फुल फॉर्म होता है serial advanced technology attachment, serial advanced technology attachment. और पाटा का फुल फॉर्म होता है पैरेलल Parallel advanced technology attachment. साटा का फुल फॉर्म है सीरियल एडवांस्ड टेक्नोलॉजी अटैचमेंट और पाटा का फुल फॉर्म होता है पैरेलल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। यह दोनों हार्ड डिस्क के साथ यूज होने वाली केबल या पोर्ट होते हैं जिससे हार्ड डिस्क को मदरबोर्ड से कनेक्ट किया जाता है। साटा का फुल फॉर्म है serial advanced technology attachment, पाटा का फुल फॉर्म है पैरेलल एडवांस्ड टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राफिक्स टैबलेट किस प्रकार की डिवाइस होती है? ग्राफिक्स टैबलेट किस प्रकार की डिवाइस होती है? हमें यहां पर ग्राफिक्स टैबलेट का नाम दिया गया है और हमसे पूछा गया है यह किस प्रकार की डिवाइस है। Output device, storage device, input device या गेमिंग डिवाइस। जो ग्राफिक्स टैबलेट होता है यह एक इनपुट डिवाइस होती है। इनपुट डिवाइस ग्राफिक्स टैबलेट एक फ्लैट पैनल होता है जिसके साथ एक स्टिक भी होती है और हम स्क्रीन पर या उस फ्लैट पैनल पर जहां पर स्टिक को मूव करते हैं वहां पर हम कोई चीज ड्रॉ कर सकते हैं या किसी चीज को लिख सकते हैं। तो ग्राफिक्स टैबलेट एक इनपुट डिवाइस होती है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, graphics tablet एक इनपुट डिवाइस होती है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Computer के संबंध में बी I N A C का फुल फॉर्म क्या होता है? विनयक का फुल फॉर्म क्या होता है? Computer के संबंध में बी I N A C विनयक का फुल फॉर्म क्या होता है? Computer के संबंध में विनयक का फुल फॉर्म होता है binary automatic computer. Binary automatic computer. बिन का फुल फॉर्म आपको याद रखना है, बिन। बिन मतलब बाइनरी, ए मतलब ऑटोमेटिक और सी मतलब Computer. तो बिन एसी विनयक का full form binary automatic computer होता है। बी आई एन मतलब बाइनरी, ए मतलब ऑटोमेटिक और सी मतलब Computer. तो बिन एसी या विनयक का full form binary automatic computer होता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी डिवाइस एक Computer को चालू मतलब ऑन रखती है जबकि प्राइमरी पावर सोर्स समाप्त हो जाता है? निम्नलिखित में से कौन सी डिवाइस एक Computer को चालू या ऑन रखती है जबकि प्राइमरी पावर सोर्स समाप्त हो जाता है? इस क्वेश्चन को हमें थोड़ा सा समझना है, इसका आंसर आपसे बन जाएगा।
ऑलरेडी हम अपने प्रीवियस वीडियोस में इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं। हमने प्रीवियस वीडियोस में एक क्वेश्चन देखा था, कौन सी डिवाइस कंप्यूटर सिस्टम को पावर का बैकअप उपलब्ध कराती है या पावर का बैकअप प्रदान करती है। फॉर एग्जाम्पल, हमारे कंप्यूटर सिस्टम में यदि हमने यूपीएस लगा कर रखा है, यूपीएस, यूपीएस क्या होता है? जो कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम को पावर का बैकअप देता है। यदि हमने अपने कंप्यूटर से यूपीएस लगा कर रखा है और यदि पावर कट हो जाता है, इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाती है, तो भी हमारा कंप्यूटर सिस्टम कुछ देर तक ऑन रहता है, वह होगा यूपीएस। यूपीएस क्या करता है? हमारे कंप्यूटर सिस्टम को पावर का बैकअप उपलब्ध कराता है। यहां पे हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सी डिवाइस एक कंप्यूटर को ऑन रखती है जबकि प्राइमरी पावर सोर्स समाप्त हो जाता है। प्राइमरी पावर सोर्स क्या है? आपके पास जो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन है, पावर का कनेक्शन है, वह आपका प्राइमरी पावर सोर्स होगा। यदि वह कट भी हो जाता है, इलेक्ट्रिसिटी कट भी हो जाती है, तो आपके कंप्यूटर को पावर कहां से मिल जाएगा? यूपीएस से मिल जाएगा। यूपीएस हमारे कंप्यूटर सिस्टम को पावर का बैकअप उपलब्ध कराता है। यूपीएस का फुल फॉर्म होता है uninterruptible power supply, uninterruptible power supply, uninterruptible power supply. तो किसी कंप्यूटर सिस्टम को प्राइमरी पावर सोर्स समाप्त होने पर पावर का बैकअप कौन प्रदान कर देता है? यूपीएस। और यूपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? Uninterruptible power supply. यहां पर आपको एएलयू का फुल फॉर्म भी याद करना है। एएलयू का फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यूपीएस। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन यूजर को सिस्टम की बेसिक सेटिंग्स को देखने और बदलने की सर्विस प्रोवाइड करता है? निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन यूजर को सिस्टम की बेसिक सेटिंग्स को देखने और बदलने की सर्विस प्रोवाइड करता है? हमसे यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है कि दिए गए ऑप्शन में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसके द्वारा हम सिस्टम की बेसिक सेटिंग्स को देख सकते हैं और बदल सकते हैं, मतलब कि चेंज कर सकते हैं। तो कंप्यूटर सिस्टम में जो भी सिस्टम से रिलेटेड सेटिंग्स होती हैं उनको देखने के लिए, उनको बदलने के लिए कंट्रोल पैनल का यूज किया जाता है। कंट्रोल पैनल, उसका नाम ही है कंट्रोल पैनल, जहां से हम अपने कंप्यूटर सिस्टम की कंप्लीट कंट्रोलिंग कर सकते हैं। कंप्यूटर सिस्टम से संबंधित किसी भी सेटिंग्स को ऑन ऑफ करने के लिए, चेंज करने के लिए कंट्रोल पैनल का यूज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, control panel. Control panel के द्वारा यूजर सिस्टम से रिलेटेड बेसिक सेटिंग्स को देख सकता है और बदल सकता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन एमएस वर्ड में पेज मार्जिन्स को सेट करने के लिए उपयोग किया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन एमएस वर्ड में पेज मार्जिन्स को सेट करने के लिए उपयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। एमएस वर्ड में यदि हमें पेज के मार्जिन को सेट करना है तो हम कौन से ऑप्शन का उपयोग करेंगे? Mail merge, drop cap, page setup या पैराग्राफ। मार्जिन क्या होते हैं पेज में मार्जिन? जब आप एमएस वर्ड में कोई फाइल बनाते हैं तो आपको जो पेज दिया जाता है पेज, आप पेज पर टाइपिंग करते हैं, आपने देखा होगा कंप्लीट पेज पर टाइपिंग नहीं होती है। पेज में ऑल साइड पर, चारों साइड पर कुछ ब्लैंक एरिया छोड़ दिया जाता है, टॉप में, बॉटम में, लेफ्ट में और राइट में, चारों साइड पर कुछ ब्लैंक एरिया छोड़ दिया जाता है। इसे ही कहा जाता है मार्जिन। मार्जिन मतलब पेज के ऑल साइड पर जो ब्लैंक एरिया होता है उसे क्या कहा जाता है? मार्जिन। यदि हमें यह मार्जिन सेट करने हैं या मार्जिन को चेंज करना है तो हम कौन सा ऑप्शन यूज करेंगे? Page setup. Page setup, page से संबंधित जो भी सेटिंग्स होती हैं, जो भी ऑप्शन होते हैं, उनको पेज सेटअप के द्वारा सेट किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option number C, page setup के द्वारा हम पेज में मार्जिन्स को सेट कर सकते हैं। यह एमएस वर्ड का क्वेश्चन है, इसको हम एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली भी समझ सकते हैं। चलते हैं एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर पर। यह हमारा एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है, इसमें हमने कुछ सैंपल टेक्स्ट टाइप किया है। आप देख सकते हैं पेज पर कंप्लीट एरिया में टाइपिंग नहीं होती है, ऑटोमेटिक पेज के ऑल साइड पर, चारों साइड पर कुछ ब्लैंक एरिया छोड़ दिया जाता है, इसे कहा जाता है मार्जिन। यदि हमें मार्जिन को सेट करना है, मार्जिन को चेंज करना है, तो हम पेज सेटअप का यूज करेंगे। और पेज सेटअप ऑप्शन कहां मिलता है? पेज सेटअप ऑप्शन हमें लेआउट टैब के अंतर्गत प्रदान किया जाता है। लेआउट, आपको पहले लेआउट टैब को सेलेक्ट करना है। यहां पर एक ऑप्शन होता है पेज सेटअप। पेज सेटअप के अंदर होते हैं मार्जिन्स। आप यहां से मार्जिन को चेंज कर सकते हैं या फिर आप पेज सेटअप का डायलॉग बॉक्स ओपन करके भी मार्जिन को सेट कर सकते हैं। तो जो मार्जिन होते हैं वह पेज सेटअप के द्वारा चेंज किए जाते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है predefine page layout, font, margin और स्टाइल वाला एक वर्ड डॉक्यूमेंट किसके रूप में जाना जाता है? Predefine page layout, फॉन्ट, मार्जिन और स्टाइल वाला एक वर्ड डॉक्यूमेंट किसके रूप में जाना जाता है? आपको क्वेश्चन को थोड़ा समझना है। Pre defined page layout, font, margin और स्टाइल वाला एक वर्ड डॉक्यूमेंट किसके रूप में जाना जाता है? मतलब एमएस वर्ड के अंदर यदि आपको पहले से बना हुआ, प्रीडिफाइंड का मतलब क्या है, पहले से बना हुआ एक डॉक्यूमेंट मिलता है जिसमें पेज लेआउट मतलब पेज की स्टाइल, फॉन्ट, मार्जिन और स्टाइल पहले से सेट है, तो उसे क्या कहा जाएगा? एमएस वर्ड के अंदर यदि आपको पहले से एक ऐसा डॉक्यूमेंट बनाकर दिया जाता है जिसमें पेज की style, font, margin, colour, style यह सब कुछ पहले से सेट है, तो उसे क्या कहा जाएगा? जो हमें प्री डिफाइंड डॉक्यूमेंट मिलते हैं, पहले से बनाकर दिए गए डॉक्यूमेंट मिलते हैं, उन्हें कहा जाता है टेम्पलेट। टेम्पलेट एमएस वर्ड के अंदर जो हमें प्री डिफाइंड डॉक्यूमेंट दिए जाते हैं उन्हें कहा जाता है टेम्पलेट। टेम्पलेट के अंदर पेज का लेआउट मतलब पेज की style, font, colour, margin, style यह सब कुछ पहले से सेट होता है। यूजर को केवल अपनी इंफॉर्मेशन को यहां पर एंटर करना होता है। यदि आप कम समय में एक अट्रैक्टिव डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं तो आप एमएस वर्ड में टेम्पलेट का यूज कर सकते हैं। टेम्पलेट कुछ प्री डिफाइंड डॉक्यूमेंट होते हैं जिनमें स्टाइल, कलर, फॉन्ट यह सब कुछ पहले से सेट होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इसको हम एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। यदि आप एमएस वर्ड में एक नया डॉक्यूमेंट बनाते हैं, नई फाइल बनाते हैं, तो आपको फाइल पर क्लिक करना होता है और यहां से न्यू ऑप्शन को सिलेक्ट करना होता है। जब आप एक नई फाइल बनाते हैं तब आपको मल्टीपल टाइप के टेम्पलेट दिखाए जाते हैं। आप बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट करते हैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट, मतलब कंप्लीट फाइल की डिजाइनिंग आप स्वयं करते हैं, लेकिन यहां पर आपको कुछ प्रीडिफाइंड टेम्पलेट भी दिए जाते हैं जिसमें आप रिपोर्ट बना सकते हैं, लेटर बना सकते हैं, रिज्यूमे बना सकते हैं, यह सब होते हैं टेम्पलेट। यहां पर आपको कुछ बनी बनाई स्टाइल लेआउट दिए जाते हैं जो कि आप अपनी आवश्यकता अनुसार यूज कर सकते हैं। यह होते हैं टेम्पलेट। मतलब टेम्पलेट एक बना बनाया डॉक्यूमेंट होता है, प्रीडिफाइंड डॉक्यूमेंट होता है जिसमें कलर, साइज, स्टाइल पहले से सेट होते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है एमएस एक्सेल में इक्वल फैक्ट फोर का रिजल्ट क्या होगा? यह क्वेश्चन एमएस एक्सेल से पूछा गया है। एमएस एक्सेल में इक्वल फैक्ट फोर का रिजल्ट क्या होगा? यह क्वेश्चन एमएस एक्सेल से पूछा गया है। यदि हम एमएस एक्सेल में इक्वल के साथ फैक्ट फंक्शन को टाइप करें और उसमें वैल्यू दें फोर, तो हमें क्या रिजल्ट प्राप्त होगा?
एमएस एक्सेल का जो फैक्ट फंक्शन है यह फैक्टोरियल कैलकुलेट करता है, फैक्टोरियल। और यहां पर किसका फैक्टोरियल निकाला गया है? फोर का। तो फोर का फैक्टोरियल कितना होता है? 24। इसका आंसर क्या मिलेगा हमें? 24। जो एक्सेल का फैक्ट फंक्शन है यह फैक्टोरियल कैलकुलेट करता है, फैक्टोरियल। फैक्टोरियल किसका निकाला गया है? फोर का। तो फोर का फैक्टोरियल कितना हो जाएगा? 24। फैक्टोरियल कैसे निकाला जाता है? हमें फोर का फैक्टोरियल निकालना है तो हम लिखेंगे फोर, एक कम करेंगे और फोर में इंटू करेंगे, गुणा करेंगे। तो चार से एक कम किया तो तीन, फिर एक कम करेंगे, इसी में गुणा करेंगे दो, एक कम करेंगे एक, एक तक कम करते जाना है और उसी नंबर में गुणा करते जाना है। ध्यान रखें यहां पर वन तक कम करना है हमें। हमें चार का फैक्टोरियल निकालना था, हमने एक कम किया तीन, फिर एक कम किया दो, फिर एक कम किया एक, और इन सबका आपस में गुणा कर देंगे तो चार तिरी हो जाएगा बारह, बारह दूनी चौबीस और चौबीस एकम चौबीस। तो यहां पर चार का फैक्टोरियल कितना हो जाएगा? चौबीस हो जाएगा, ट्वेंटी फोर। तो जो हमें इक्वेशन दी गई थी, जो हमें फंक्शन दिया गया था, उसका आंसर कितना आ जाएगा? 24। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। जो फैक्ट फंक्शन है वह एक्सेल में फैक्टोरियल कैलकुलेट करता है। इसको हम एक्सेल पर प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। यदि हम एमएस एक्सेल में इक्वल के साथ फैक्ट फंक्शन को टाइप करें और ब्रैकेट में देते हैं फोर, तो हमें आंसर कितना प्राप्त होगा? 24, क्योंकि फोर का फैक्टोरियल कितना होता है? 24। जो फैक्ट फंक्शन है यह क्या कैलकुलेट करता है? फैक्टोरियल कैलकुलेट करता है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह डेटा जो अन्य डेटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है वह ब्लैंक कहलाता है। वह डेटा जो अन्य डेटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है वह ब्लैंक डेटा कहलाता है। यह क्वेश्चन आपसे इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि डेटा से संबंधित डेटा को क्या कहा जाता है या डेटा अबाउट डेटा क्या होता है। क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया है? वह डेटा जो अन्य डेटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है वह ब्लैंक कहलाता है। यह क्वेश्चन आपसे इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि डेटा से संबंधित जो डेटा होता है उसे क्या कहा जाता है या डेटा अबाउट डेटा क्या होता है, उसे कहा जाता है मेटा डेटा। एक ऐसा डेटा जो अदर डेटा से संबंधित जानकारी प्रदान करता है उसे क्या बोलते हैं? Meta data. Data about data क्या होता है? Meta data. Meta data को हम समझ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने कोई फाइल बनाई, आपने कोई डॉक्यूमेंट बनाया, इसके अंदर आपने अपनी कुछ इंफॉर्मेशन, अपना कुछ डेटा स्टोर किया है। यह आपकी फाइल है जिसमें आपने कुछ डेटा, कुछ इंफॉर्मेशन स्टोर कर दी है। इसके अंदर आपका डेटा है, आपकी इंफॉर्मेशन है। लेकिन जब आप यह फाइल सेव करेंगे तो आपको इस फाइल का एक नाम देना होगा।
यह फाइल बनेगी तो आपने किस डेट पर बनाई वो डेट आ जाएगी, किस टाइम पर बनाई ये फाइल वह टाइम आ जाएगा, किस यूजर ने यह फाइल बनाई उस ओनर का नाम आ जाएगा, यह फाइल कहां पर सेव की गई है उस फाइल का पाथ आ जाएगा, इस फाइल की मेमोरी साइज कितनी है वह साइज आ जाएगी। तो फाइल के अंदर तो आपका डेटा रखा है, लेकिन इस डेटा से संबंधित यह सब जो डेटा है इसे कहा जाता है मेटा डेटा। आपकी फाइल का नाम, आपकी फाइल किस डेट पर बनाई गई, किस टाइम पर बनाई गई, किस यूजर ने बनाई, किस पाथ पर सेव है, फाइल की क्या साइज है, यह सब क्या कहलाएगा? मेटा डेटा। मतलब डेटा से संबंधित जो डेटा होता है उसे कहा जाता है मेटा डेटा। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेटिंग सिस्टम परमानेंटली ब्लैंक में रहता है। ऑपरेटिंग सिस्टम परमानेंटली ब्लैंक में रहता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है ऑपरेटिंग सिस्टम परमानेंटली कहां रहता है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम का मेन सॉफ्टवेयर होता है। बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के हमारा कंप्यूटर सिस्टम ऑन नहीं हो सकता है, बूट नहीं हो सकता है। जैसे कि विंडोज है, लाइनक्स है, यूनिक्स है, मैक है, एंड्रॉयड है, यह सभी ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। और जब हम ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करते हैं तो operating system permanently hard disk में स्टोर हो जाता है। हार्ड डिस्क में मतलब सेकेंडरी मेमोरी में। ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करने पर वह परमानेंटली कहां स्टोर हो जाता है? हार्ड डिस्क में। लेकिन जब कंप्यूटर सिस्टम को ऑन करते हैं तो एक बूटिंग प्रोसेस स्टार्ट होती है। बूटिंग प्रोसेस के समय पर ऑपरेटिंग सिस्टम को सेकेंडरी मेमोरी से प्राइमरी मेमोरी में मतलब रैम में लोड किया जाता है। और जब तक कंप्यूटर सिस्टम ऑन रहता है तब तक ऑपरेटिंग सिस्टम रैम में लोड रहता है, लेकिन परमानेंटली हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम कहां इंस्टॉल होता है? हार्ड डिस्क में। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B, hard disk में ऑपरेटिंग सिस्टम को परमानेंटली स्टोर किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी फाइल के प्रकार को ब्लैंक के द्वारा पहचाना जाता है। किसी फाइल के प्रकार को ब्लैंक के द्वारा पहचाना जाता है, मतलब किसी फाइल के प्रकार को, मतलब फाइल के टाइप को किसके द्वारा पहचाना जाता है, कोई फाइल किस प्रकार की है यह हम कैसे पहचान सकते हैं? फाइल के नाम से, फाइल के डेटा से, फाइल के एक्सटेंशन से या फाइल के ओनर से। तो किसी फाइल का जो प्रकार होता है, जो टाइप होता है, यह रिप्रेजेंट करता है उसका एक्सटेंशन। किसी फाइल का टाइप कौन शो करता है? उस फाइल का एक्सटेंशन। एक्सटेंशन क्या होता है?
जब आप कोई फाइल सेव करते हो तो आपको फाइल का एक नाम देना होता है। इस नाम के बाद डॉट सिंबल या डॉट ऑपरेटर ऐड हो जाता है और इसके बाद लग जाता है फाइल का एक्सटेंशन। और एक्सटेंशन हर सॉफ्टवेयर का अलग-अलग होता है, जो कि यह रिप्रेजेंट करता है कि कोई फाइल किस प्रकार की है। फॉर एग्जाम्पल, आपने नोटपैड में एक फाइल बनाई, नोटपैड में आपने फाइल का नाम दिया फॉर एग्जाम्पल ऐप। आपने फाइल बनाई नोटपैड में, नाम क्या दिया ऐप, ऑटोमेटिक इसमें लग जाएगा dot T X T, dot T X T. आपने नोटपैड में फाइल बनाई है, नाम दिया आपने ऐप, लेकिन ऑटोमेटिक एक्सटेंशन क्या लग जाएगा डॉट टी एक्स टी। ऐसे ही एम एस वर्ड का एक्सटेंशन क्या होता है डॉट डी ओ सी एक्स। हर सॉफ्टवेयर का अपना क्या होता है एक्सटेंशन होता है, जो कि उस फाइल के प्रकार को शो करता है, फाइल के टाइप को शो करता है एक्सटेंशन। आपको यहां पर एक क्वेश्चन और तैयार करना है कि फाइल के नेम और उसके टाइप को किस ऑपरेटर से, किस सिंबल से सेपरेट किया जाता है। तो फाइल के नाम और उसके एक्सटेंशन को डॉट सिंबल से सेपरेट किया जाता है। बीच में क्या लगा होता है, डॉट लगा होता है। और फाइल का जो एक्सटेंशन है वह फाइल के प्रकार को रिप्रेजेंट करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, किसी फाइल के प्रकार को एक्सटेंशन के द्वारा पहचाना जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक एक्सेल सीट के सेल में एक फॉर्मूला का रिजल्ट होता है। ब्लैंक एक्सेल सीट के सेल में फॉर्मूला का रिजल्ट होता है। यहां पर हमसे एक्सेल से क्वेश्चन पूछा गया है, ब्लैंक एक्सेल सीट के सेल में एक फॉर्मूला का रिजल्ट होता है। जब आप एमएस एक्सेल के किसी सेल में कोई फॉर्मूला लगाते हैं तो फॉर्मूला कैलकुलेट होने के बाद आपको जो रिजल्ट मिलता है, आपको जो आंसर मिलता है वह क्या होता है? टेबल, वैल्यू, फिल्टर या रेंज। जब कोई फॉर्मूला परफॉर्म हो जाता है उसका जो रिजल्ट मिलता है उसे कहा जाता है वैल्यू। उसे क्या कहा जाता है? वैल्यू। कोई भी फॉर्मूला या फंक्शन परफॉर्म होने के बाद हमें जो आंसर प्रदान किया जाता है, हमें जो रिजल्ट दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? वैल्यू कहते हैं। कोई भी फॉर्मूला या फंक्शन कैलकुलेशन करने के बाद जो रिजल्ट देता है उसे क्या कहा जाता है? वैल्यू। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, value MS Excel sheet के सेल में फॉर्मूला का रिजल्ट होता है। फॉर्मूला और फंक्शन के द्वारा हमें जो रिजल्ट दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? वैल्यू कहते हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंकजेट और लेजर प्रिंटर ब्लैंक प्रिंटर के एग्जाम्पल हैं। इंकजेट और लेजर प्रिंटर ब्लैंक प्रिंटर के एग्जाम्पल हैं। यह क्वेश्चन प्रिंटर से संबंधित है कि इंकजेट प्रिंटर और लेजर प्रिंटर किस टाइप के प्रिंटर होते हैं। प्रिंटर क्या है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर के दो मेन टाइप होते हैं, एक होता है इंपैक्ट प्रिंटर, एक होता है non impact printer. Impact printer वह प्रिंटर होते हैं जो प्रिंटिंग करते समय अधिक शोर करते हैं, आवाज अधिक करते हैं, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर कम साउंड में हाई क्वालिटी प्रिंट आउट देते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर मतलब जो प्रिंटिंग करते समय अधिक आवाज करते हैं और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर प्रिंटिंग करते समय कम आवाज करते हैं और इनकी प्रिंटिंग क्वालिटी भी हाई होती है। जो इंकजेट प्रिंटर है और लेजर प्रिंटर है, यह दोनों ही नॉन इंपैक्ट प्रिंटर हैं, जबकि डॉट मैट्रिक्स और लाइन यह दोनों इंपैक्ट प्रिंटर होते हैं। तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए, इंकजेट और laser printer non impact printer के एग्जाम्पल होते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इंकजेट और laser printer non impact printer के एग्जाम्पल हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलनेट एक ब्लैंक का एग्जाम्पल है। टेलनेट एक ब्लैंक का एग्जाम्पल है। टेलनेट क्या होता है हमें यहां पर बताना है। ब्राउजर है, सर्च इंजन है, प्रोटोकॉल है या स्प्रेडशीट है। जो टेलनेट है यह नेटवर्क का एक प्रोटोकॉल होता है। टेलनेट नेटवर्क का एक प्रोटोकॉल होता है जो कि रिमोट लॉगिन की सर्विस प्रदान करता है। रिमोट लॉगिन की, रिमोट लॉगिन क्या होता है? यदि हमें अपने क्लाइंट कंप्यूटर से, जो कंप्यूटर हमारे पास है वह कौन सा कंप्यूटर कहलाएगा? Client computer. इस क्लाइंट कंप्यूटर से किसी रिमोट कंप्यूटर में, रिमोट कंप्यूटर कौन सा कहलाता है? जो कंप्यूटर हमारे पास नहीं है, उस कंप्यूटर को एक्सेस करना है, रिमोट कंप्यूटर में लॉगिन करना है, तो टेलनेट नाम का प्रोटोकॉल यूज किया जाता है। टेलनेट एक नेटवर्क प्रोटोकॉल होता है जो कि रिमोट लॉगिन की सुविधा प्रदान करता है। टेलनेट का फुल फॉर्म होता है टेलीटाइप नेटवर्क या टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क। टेलनेट एक प्रोटोकॉल है जो रिमोट लॉगिन की सुविधा देता है। रिमोट लॉगिन का मतलब क्या है? लोकल या क्लाइंट कंप्यूटर से, लोकल या क्लाइंट कंप्यूटर से रिमोट कंप्यूटर में लॉगिन करना। और टेलनेट का फुल फॉर्म होता है टेलीटाइप नेटवर्क या टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, टेलनेट एक प्रोटोकॉल का एग्जाम्पल है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सीआरटी, एलसीडी, टीएफटी और एलईडी ब्लैंक के प्रकार हैं। सीआरटी, एलसीडी, टीएफटी और एलईडी ब्लैंक के प्रकार हैं। यह चारों मॉनिटर के प्रकार हैं, मॉनिटर के टाइप हैं। मॉनिटर क्या होता है? मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। सीआरटी मॉनिटर का टाइप है जिसका फुल फॉर्म है cathode ray tube, cathode ray tube. LCD liquid crystal display, liquid crystal display. TFT thin film transistor, thin film transistor. LED light emitting diode, light emitting diode. तो सीआरटी, एलसीडी, टीएफटी और एलईडी मॉनिटर के टाइप होते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। यह चारों मॉनिटर के टाइप हैं। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस होती है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। तो आज की वीडियो में हमने CPCT exam के लिए और सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए Computer से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा है। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कुछ और भी क्वेश्चन तैयार करने मिल जाते हैं। आप इन सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।